नमस्कार, आपके साथ मैं हूं अभिलाषा पाठक। राज्यसभा टीवी के सभी दर्शकों को रंगोत्सव होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। स्वागत है आपका Desh Deshantar में। होली का त्योहार यानी प्यार, भाईचारा, मौज मस्ती और ढेर सारे रंगों का त्योहार। हर साल होली की तैयारियों में सबसे ज़्यादा उत्सुकता रंगों को लेकर होती है। बच्चे बड़े सभी चाहते हैं कि ऐसे रंग लाएं जो आसानी से उतरे ना, और बाजार में ऐसे तरह-तरह के रंग देखने को मिलते हैं। लेकिन इन रंगों में मिला केमिकल आपके चेहरे की रंगत को बिगाड़ सकता है, क्योंकि बाजार में मिलने वाले रंगों में केमिकल्स के साथ कांच के पाउडर और एसिड तक मिले होते हैं। इसलिए डॉक्टर सभी को केमिकल रंगों की जगह हर्बल रंगों का इस्तेमाल करने के लिए कहते हैं। इन हर्बल रंगों से आपकी त्वचा को नुकसान नहीं पहुंचेगा। बाजार में केमिकल युक्त रंगों की भरमार है। आपको याद होगा, दिवाली के बाद होने वाले खतरनाक प्रदूषण को रोकने के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने ग्रीन पटाखों के बारे में सवाल किया था और कई दिशा निर्देश भी दिए थे। तो क्या होली पर भी रंगों से होने वाले नुकसान को रोकने के लिए रेगुलेशन लाने की ज़रूरत है? आज हम इस पर चर्चा करेंगे कि किस तरह से हम एक सेफ होली यानी सुरक्षित होली खेल सकते हैं, जिसमें सिर्फ प्यार हो, किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो रंगों की वजह से। इन केमिकल और सिंथेटिक रंगों से होने वाले नुकसान के बारे में भी हम अपने एक्सपर्ट से जानेंगे, साथ ही आपको बताएंगे कि आप सिर्फ अपना ही नहीं बल्कि अपने दोस्तों का भी ख्याल रखें। Desh Deshantar में आज हमारे साथ स्टूडियो में खास मेहमान जुड़ रहे हैं। डॉक्टर शहला अग्रवाल है हमारे साथ, कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट। बहुत बहुत स्वागत है आपका शहला जी।
शुक्रिया।
मुकेश गोयल हमारे साथ हैं, संस्थापक हैं कृति क्रिएशन प्राइवेट लिमिटेड के। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप हमें बताएंगे कि किस तरह से जो ऑर्गेनिक रंग हैं वो कैसे हम शामिल करें अपने होली में, अपने त्यौहार में। और अरुण भारद्वाज हैं हमारे साथ, सीईओ सन फूड टेक से जुड़े हैं हमारे साथ। सर, आपसे हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो मिलावट की जो दिक्कत है रंगों में, कि कई बार हम अच्छे रंग भी लेकर आते हैं लेकिन मिलावट होती है, और रेगुलेशन पे ख़ास तौर पे कैसे हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो हम चर्चा शुरू करें उससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि हम ये क्यों कहते हैं कि होली जो है वो सेफ हो, सुरक्षित हो, क्योंकि रंग तो आप खेल लेते हैं, उसके बाद जो जद्दोजहद होती है उसको रंग छुड़ाने की और फिर जो दिक्कतें होती हैं। शहला, सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे, आ, कैसे हम सावधानी बरतें और क्या दिक्कतें होली के रंगों से आजकल सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही हैं बाज़ार में, जिस तरह के रंग मौजूद हैं उसकी वजह से?
कहीं ना कहीं होली मुबारक की बजाय अब have a safe होली हो गया है, तो उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी?
बिकॉज़ जो रंग हैं वो खाली एलर्जी ही नहीं कर रहे हैं, दिक्कत ये है कि वो अंदर जाके आपके ऑर्गन्स में भी बैठते हैं और लॉन्ग टर्म दिक्कत करते हैं। बच्चों के, बूढ़ों के, उनकी स्किन जिनकी बहुत ज़्यादा मेलिएबल है, सॉफ्ट है, उसमें तो और ज़्यादा दिक्कत होती है।
हम्म।
पूरे साल भर हम सब एक महंगा से महंगा स्किन केयर प्रोडक्ट लेते हैं, अपनी स्किन को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। एक दिन, सिर्फ एक दिन में हम अपने ऊपर सब केमिकल्स लगा के वो सब बराबर कर देते हैं।
जी।
जो एलर्जी हो रही है, एलर्जी का मतलब है आंख लाल हो सकती है, स्किन पे रैशेज हो सकते हैं, उसके अलावा दाने हो सकते हैं, बाद में आपके मुंह के अंदर रंग चला गया है तो मुंह में छाले बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसके अलावा जो वो लेड क्रोमियम सल्फेट जो आपके अंदर चला गया उसके बारे में तो कोई सोच ही नहीं रहा है।
जी। हम्म।
किडनी एक बहुत बड़ा ऑर्गन है जहां पर ये चीज़ें स्टोर हो जाती हैं और लॉन्ग टर्म आपको किडनी का इफेक्ट बहुत ज़्यादा परेशान कर सकता है।
जी, और अ, हमने पढ़ा कि अलग-अलग रंगों से अलग-अलग तरह के नुकसान भी होते हैं, उस पर भी हम आपसे चर्चा करेंगे। आपसे जानना चाहेंगे मुकेश जी कि ये कहा जाता है कि हर्बल रंग आप इस्तेमाल कीजिए, और अगर हम थोड़े पारंपरिक होली की बात करें तो गाँव में लोग पहले से ही रंग बनाने लगते थे, टेसू के फूल और अलग-अलग जो चीज़ें होती हैं। कितना उससे जुड़े हुए आज के जो लोग हैं वो आपको नज़र आते हैं? बाज़ार में जाते तो हैं कि हमें हर्बल रंग चाहिए, लेकिन क्या उन्हें पता है कि हर्बल है क्या?
देखिए, इसमें दो तथ्य हैं। एक, हम ऑर्गेनिक चाहते हैं और लेकिन हम कलर से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते। हमारा मानना ये है कि अगर कोई भी कलर ऑर्गेनिक है, मानिए आप हमारे रंग की बात करते हैं, अगर वो गहरा रंग है तो कभी ऑर्गेनिक नहीं हो सकता, बिकॉज़ उसमें जो सूत्र है वो पालक के पत्ते भी हैं और पालक से कोई गहरा रंग नहीं बनता।
हम्म। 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 जी।
तो कहीं ना कहीं आपको शेड पे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है और यही हमारी हर कस्टमर से गुजारिश होती है कि आप कलर पे कॉम्प्रोमाइज़ करें बट लाइफ पे ना कॉम्प्रोमाइज़ करें, अपनी स्किन से कॉम्प्रोमाइज़ ना करें।
हम्म। हम्म।
इसीलिए हमारे यहाँ पांच विशेष तरह के कलर बनाए जाते हैं, गाजर, पालक, चकुंदर, टेसू और सनशाइन येलो।
जी। हम्म।
इन सभी में जो बेस सूत्र है, जो बेस बनाया जाता है वो edible grade maize starch use करा जाता है, जिसकी और जिसकी डाइंग फूड कलर से करी जाती है।
हम्म। हम्म।
बड़ा कॉमनली अच्छे अच्छे बड़े ब्रांड्स जो हैं वो लिख देते हैं कि ये हर्बल कलर है, बट अगर आप देखें वो बहुत गहरे लाल, बहुत गहरा बैंगनी, बहुत गहरा नीला है, तो मेरा मानना ये है वो कोई ऑर्गेनिक नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और ये जी हाँ, इसके लिए कोई ना कोई गाइडलाइंस ज़रूर होनी चाहिए।
गाइडलाइंस पर हम आते हैं, अरुण जी का रुख कर लेते हैं। अरुण जी, दीपावली की जैसे ही बात आती है तो हम देखते हैं कि न्यायालय की तरफ से क्या कुछ टिप्पणियां हो रही हैं और क्या कुछ प्रशासन की ओर से भी काफ़ी कदम उठाए जाते हैं कि दिवाली के बाद प्रदूषण उतना नहीं हो, क्योंकि ये बहुत ही ख़तरनाक होता है। अब अगर होली की बात करें तो जहां सीधे आपके त्वचा, आँखें, बाल, इन सभी चीज़ों से जुड़ी हुई चीज़ होती है, रंगों में जो मिलावट है वो किस स्तर पे ख़तरनाक हो चुका है कि हम रेगुलेशन की बात करें, नियमों की बात करें?
रंगों के ऊपर जहाँ तक हम बात करें तो इसके लिए हमें इसके बेसिस में जाना पड़ेगा कि रंग दूसरे वाले इस्तेमाल क्यों होते हैं। हमारे देश में होली तो बहुत अच्छा त्यौहार है और बहुत पुराने समय से ये चलता आ रहा है।
जी।
पहले तो हर्बल होली ही होती थी, पहले टेसू के फूल ये इन सबसे ही होली खेली जाती थी।
हम्म।
लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया तो और कई तरह की चीज़ें आ गई। अब आज की तारीख में तीन तरह के रंग हमारे जो है वो इस्तेमाल होते हैं होली के अंदर।
जी।
एक तो रंग इस्तेमाल होता है जैसे मुकेश जी ने बताया कि हर्बल कलर्स, जो फूलों से जो आप उसको रंग निकाल के उसको आप स्टार्च के अंदर डाइल्यूट करके देते हैं, लेकिन वो बहुत महंगे पड़ते हैं, इसलिए लोग इस्तेमाल नहीं करते।
जी। हम्म।
दूसरी तरह के कलर्स जो यूज़ होते हैं वो होते हैं टेक्सटाइल डाइज, जो भी जैसे कलर्स आपके टेक्सटाइल रंगने के, के लिए काम आते हैं और जो कि बहुत डेंजरस होती है, उसके अंदर किसी भी तरह का कोई भी प्रिकॉशन, कोई भी सेफ्टी मेजर्स नहीं लिए जाते हैं, वो सिर्फ कपड़े को रंगने के लिए बनाया गया है, तो इसलिए उसकी ज़रूरत भी नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन क्योंकि वो सस्ते होते हैं इसलिए लोग उसको इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा, कुछ बच्चों की और यूथ की एक इच्छा रहती है कि कुछ रंग ऐसा लगाया जाए कि वो रंग जो है जिसको लगाए वो उससे उतरे नहीं है जल्दी से और वो देर तक याद करता रहे।
हम्म। जी।
लेकिन वो ये नहीं, ये भूल जाते हैं कि ऐसे रंग लगाने से उनकी स्किन के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, उनका त्वचा जो है वो ख़राब हो सकती है।
अरुण जी। जी।
और कुछ लोग तो ऐसे में ग्रीस और सिल्वर जो पेंट होता है वो तक इस्तेमाल कर लेते हैं।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ बहुत ही ख़तरनाक है। और अब ये दो तरह के जो मैंने बता दिए, एक तीसरी तरह का कलर है जो हम बनाते हैं।
हम्म।
हम लोग बेसिकली फूड कलर मैन्युफैक्चरर्स हैं।
हम्म।
हमारे कलर्स जो हैं वो एडिबल ग्रेड के बनते हैं जो आईएसआई मार्क्ड हैं। हम जो कलर्स बनाते हैं ये अगर आप फूड में इस्तेमाल कर सकते हैं, हम इन्हीं को यूज़ करके इसी को स्टार्च के साथ हम मिक्स करके अपना कलर्स हम जो है मार्केट में देते हैं, यहाँ भी देते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं।
अच्छा, जी। हम्म।
इसके अंदर क्या है कि आपको कलर की वैल्यू अच्छी मिल जाती है। जैसे आप मेरे माथे पे देख रहे होंगे, आज ही हमारे स्टाफ ने हमारे साथ, हम लोग जैसे होली से पहले खेलते हैं तो उन्होंने लगाया मुझे। तो ये कलर जो है, ये कलर में आपको कलर भी अच्छा मिल जाता है और इसके अंदर जो है हम लोग सेफ्टी मेजर्स पूरे लेते हैं। इसके अंदर लेड, आर्सेनिक, ये सब चीज़ें हमारी जो बेसिक कलर हमने इसके अंदर इस्तेमाल किया है वो फूड ग्रेड का होता है।
जी। हम्म।
इसके लिए इसको अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो इसको लगाने से और इवन मुंह में भी चला जाए तो भी एक पर्टिकुलर मात्रा तक वो जो है आपको हार्म नहीं करता, वो आपके लिए काफ़ी सेफ रहता है।
जी।
तो ये तीन तरह के रंगों में जैसे मैंने आपको बताया कि अगर हम कुछ गवर्नमेंट की तरफ से रेगुलेशंस आएँ तो उसके अंदर वो ऐसे कलर्स को अलाउ करें जो कलर्स लोगों को हार्म ना करें और उनके लिए जो है होली को शुभ बनाएं, होली को खुशियों का त्यौहार बनाएं, ना कि वो लोग बाद में उसको लेके चिंतित हों कि हमारी त्वचा को क्या हो गया।
जी। मैं बिल्कुल इसी सवाल पर आ रही थी कि नियमन जो है, जी बिल्कुल अरुण जी, मैं इसी सवाल पर आ रही थी कि नियमन कैसे हो, अगर हम रेगुलेशन की बात कर रहे हैं तो वो कैसे हो। जैसे खाने में मिलावट के जितने भी मामले होते हैं, हम जानते हैं कि उसके लिए एजेंसीज हैं हमारी, और आप अगर आप बात कर ले फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की, वो सभी राज्यों में है और उनका उसमें दखल होता है। लेकिन जहाँ ड्रग्स का सवाल आता है, जहाँ पर ऐसे केमिकल्स का सवाल आता है, आपने बताया कि जो इंडस्ट्रियल कलर्स होते हैं कई बार वो भी बाज़ार में उपलब्ध होते हैं, तो उस पर नकेल कसने के लिए या यूँ कहें कि एक मॉनिटरिंग होने के लिए क्या ये देखने को मिलता है? क्योंकि आप लोग मैन्युफैक्चरर्स हैं, ये महसूस करते हैं कि एजेंसीज जो हैं वो इतनी सतर्क हैं। जी, आप आप कुछ कहना चाह रहे हैं मुकेश? मैं जी।
इसके लिए एक बार कुछ रेगुलेशन तो लाना पड़ेगा।
हम्म।
1972 से पहले फूड कलर्स भी जो है उसके ऊपर कोई किसी भी तरह की रेगुलेशन नहीं थी।
हम्म।
72 के बाद जो है वहाँ पर गवर्नमेंट ने सोचा इसको हमें रेगुलेट करना पड़ेगा ताकि खाने पीने के जैसे लड्डू आप खाते हैं या कोई भी मिठाई खाते हैं तो उसके अंदर बहुत ही चमकीले कलर्स आते थे पहले, और लेकिन वो अपनी सेहत के लिए अच्छे नहीं थे।
जी।
तो गवर्नमेंट ने पहले आईएसआई लेकर आए, आईएसआई के बाद अभी फसाई जो है वो रेगुलेट करता है आज की डेट में।
जी। हम्म।
इसी तरह की कोई एजेंसी अगर जो भी कलर्स मार्केट में बिके उनको एक ब्रांडेड किया जाए, पैक्ड कंडीशन में आए और उसके साथ उनके ऊपर लिखा जाए कि ये इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स क्या हैं और इसको प्रॉपरली टेस्टिंग के साथ हम उसको करें।
जी।
तो क्योंकि अगर कोई भी चीज़ पैक्ड होगी तो पैक्ड के ऊपर मार्केट से कहीं से भी सैम्पलिंग हो सकती है और सैम्पलिंग में जो सैंपल फेल होगा वो पेनलाइज्ड होगा।
हम्म। जी।
तो उससे एक जो मैन्युफैक्चरर है उनमें एक डर बैठेगा कि वो गलत चीज़ ना दें, और जो कस्टमर है, कस्टमर को भी एक सेटिस्फेक्शन होगी, एक श्योरिटी होगी कि जो वो कलर यूज़ कर रहा है वो कलर उसके लिए अच्छा है।
हम्म। हम्म। वो सही है या नहीं है? आप कुछ कहना चाह रहे थे इसमें मुकेश जी?
देखिए, ऐसा नहीं है कि इस पे रेगुलेशंस नहीं हैं और गवर्नमेंट एजेंसीज नहीं है।
हम्म।
जैसे बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट लखनऊ भी कलर्स को सर्टिफाई करता है और उसकी सर्टिफिकेशन से कलर्स बन रहे हैं और हमारे स्टोर्स पे भी अवेलेबल हैं।
जी। हम्म। जी।
बट हमें, मैं समझता हूँ रेगुलेशंस तो हैं, बट माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत है।
हम्म। लोगों में कितनी जागरूकता है?
लोगों में जागरूकता, देखिए अगर कुछ टाइम पहले तक देखें तो गवर्नमेंट के न्यूज़पेपर एड्स रेगुलर आया करते थे, लेकिन पिछले दो तीन साल से गवर्नमेंट का रवैया सुस्त है इस तरफ और इसमें कोई अवेयरनेस के लिए कैंपेन्स नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर पहले देखा जाए तो गवर्नमेंट की तरफ से कुछ सेंटर्स बनाए जाते थे कि यहाँ पे ये ऑर्गेनिक कलर्स अवेलेबल है, और प्रोत्साहन देना चाहिए ऐसी एजेंसीज़ को, ऐसे सेंटर्स को, हम जैसे लोगों को जो मार्केट में अच्छे कलर्स कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल, लेकिन जैसे खाने पीने के लिए अभी बताया अरुण जी ने कि एफएसएसआई की हम देखते हैं कि अप्रूव्ड है या नहीं है, हम मार्क देखते हैं उसका। लेकिन जब कॉस्मेटिक्स की बात आती है या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जो हमारे स्किन के करीब है, बालों के करीब है, आप डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, आपके पास कई लोग आते होंगे, कैसे होली खेलें, हमारे स्किन में प्रॉब्लम है, सेंसिटिव है, क्या बताती हैं आप, क्या सोच के उनको रंग चुनने चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो ड्राई कलर्स हैं, वो भी बात कर रहे हैं, मुकेश जी भी बात कर रहे हैं, ये हर्बल बन सकते हैं, पर जो वेट कलर है वो तो इंडस्ट्रियल डाई ही है।
जी।
देर इज़ नो ऑप्शन. या तो आप फूल भिगो के रात को रखें और उसके पानी को इस्तेमाल करें।
हम्म।
तो पहली बात तो ये है कि लोगों को ये पता होना चाहिए कि इसमें हर्बल ऑप्शन हो ही नहीं सकता है, तो वो आप कतई इस्तेमाल ना करें।
हम्म।
दूसरी चीज़, खेलिए, अच्छे से खेलिए, लेकिन पहले अपने आप को प्रोटेक्ट कर लीजिए। तो अगर होली खेल रहे हैं, जैसे दिवाली वाले दिन हम घर की सफाई कर रहे हैं, तो होली वाले दिन हम अपने ऊपर एक लेयर क्यों नहीं लगा लेते?
जी। हम्म।
सुबह सुबह उठ के अच्छी तरह से हम तेल लगाएंगे, एक तेल की मोटी लेयर लगाएंगे।
ये प्री होली प्रिपरेशन जिसे कहते हैं।
जी, प्री होली प्रिपरेशन जो कल सुबह सबके घर में होनी चाहिए।
जी।
कपड़े ऐसे होने चाहिए जो पूरी बाजू के हों। देखिए, जितनी स्किन को आप कम जो है कलर से लपेटने देंगे उतना ही कम एब्जॉर्प्शन होगा।
जी।
तो एक सिंपल सी बात है, पुराने कपड़ों के चक्कर में हम अपनी स्किन का सत्यानाश कर देते हैं और ख़ासकर जीन्स पहन के लोग खेलते हैं। अब जीन्स जो है वो ऐसा कपड़ा है कि जो सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेता है और उसके बाद वो बहुत देर तक आपकी स्किन पे कॉन्टैक्ट में रहता है।
जी। हम्म। जी, एक और मेरा सवाल है, अ, मैं अरुण जी आपसे जानना चाहूँगी कि जो रंग होते हैं, कहा जाता है कि जब धूप में आप रंग लगा के घूमते हैं तो उस उससे रंग पक्के भी होते हैं, छुड़ाने में भी दिक्कत होती है और स्किन के लिए वो बहुत ही ख़तरनाक है। रंगों को लेकर कुछ पैकेजिंग में ऐसा होना चाहिए कि किस तरह का आप ख्याल रखें, अपनी स्किन को किस तरह से बचा के रखें, कुछ डूज एंड डोंट्स क्या पैकेजिंग पे होना, ये भी एक अप, अपनी तरह से मुझे लगता है मैन्युफैक्चरर्स की तरफ से उठाया हुआ कदम होना चाहिए।
मैन्युफैक्चरर्स जो है वो अपनी तरफ से डूज एंड डोंट्स दे सकते हैं और मुकेश जी ने बहुत अच्छी बात कही। गवर्नमेंट को इसके ऊपर काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा कि हर साल जैसे दिवाली से पहले ये एडवर्टीजमेंट्स देते हैं तो होली से पहले भी इनको दोबारा ये शुरू करना चाहिए। देते भी हैं गवर्नमेंट्स, लेकिन उसका उतना है नहीं।
हम्म, जी।
और डूज एंड डोंट्स के अलावा अगर आप अच्छे कलर्स यूज़ करेंगे, जब हम, हम लोगों को एक अच्छी सही प्राइस पे अच्छे कलर्स प्रोवाइड करेंगे तो क्यों नहीं वो लेंगे, वो लोग ज़रूर लेंगे।
हम्म। हम्म।
और उसके साथ साथ जो अच्छे कलर्स होते हैं वो ज़्यादा हार्ड कलर्स नहीं होते, फास्ट कलर्स नहीं होते, वो उतर जाते हैं, आराम से उतर जाते हैं।
जी। जी, लेकिन जो सिंथेटिक कलर्स ख़ास तौर पे जो आ, काले में बोलते हैं कि लीड लेड ऑक्साइड होता है, ग्रीन में कॉपर, जी, बहुत ही ख़तरनाक और सभी अलग-अलग रंगों से अलग-अलग बीमारी होती है।
खासतौर फास्ट कलर्स नहीं होते, वो एक आधे दिन।
आ, आ, शैला, मैं आपके पास आना चाहूँगी। हमने जब रिसर्च किया तो ये पाया ब्लैक कलर से किडनी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, ग्रीन से आपको आई एलर्जीज हो सकती है।
आई एलर्जी हो जाती है। लेड जो है वो आपके सिस्टम में न्यूरॉन्स में इकट्ठा हो जाता है, तो बच्चों में लेटर लर्निंग डिसेबिलिटीज़ देखी गई हैं।
हम्म।
बात यह है कि कोई उसको उस लेड कलर से कोरिलेट करेगा कि नहीं, ये कोई नहीं सोचता।
हम्म।
हम लेड का सोर्स ढूंढ रहे हैं, पर वो जो होली आपने खेली उस सोर्स का क्या वो है। उसके अलावा मर्करी है, मर्करी खुद एक इरिटेंट है, आंखें रेड रहती हैं, लिप्स के कॉर्नर्स आपके फट जाते हैं, जैसे मैंने बोला हाथ फट जाते हैं।
जी, जी। हम्म। हम्म। जी।
तो आप लगा रहे हैं और आपके हाथ पे भी तो लग रहा है, ये भी तो आपको ध्यान देना चाहिए। तो सिर्फ अपनी बचाव के लिए ही शायद अगर बेहतर कलर का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
बिल्कुल। एक एक और चीज़ है कि अगर आपको पहले से कोई कट हो या कोई भी घाव हो तो उससे कैसे हम बच सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसी शिकायतें भी आती हैं कि रंगों से दिक्कत हो गई, एलर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, दिक्कत हो गई।
जी हाँ। जी। देखिए, अगर आपके हाथ पे कट से, जो मैं ऑयल की बात कर रही हूँ, ऑयल कोटिंग का मकसद सबसे बड़ा यही है कि जो भी चीज़ आप टच करें वो डायरेक्ट आपकी स्किन के टच में ना आए। और उसके बाद जब आप उसको उतार रहे हैं, ज़्यादातर लोगों को जो रंग से दिक्कत होती है वो शायद लगाते हुए नहीं होती, जब वो उतारने के लिए शुरू करते हैं।
हम्म। हम्म।
एक ज़माना था, मुकेश जी को याद होगा कि डिटर्जेंट से लोग नहाया करते थे होली के बाद, वो स्किन को, स्किन की लेयर को बिल्कुल हटा देता है और जो रंग अभी तक ऊपर बैठा हुआ था उसको आपने रास्ता दे दिया स्किन के अंदर जाने का।
जी। हम्म।
तो लगाने की जल्दी, लगाने, लगाने में आपने पूरा दिन लगाया तो उतारने में कम से कम 2-3 दिन लगाइए।
अच्छा। हम्म। जी।
कोई हार्श केमिकल नहीं इस्तेमाल होना चाहिए, माइल्ड क्लिनजर्स होने चाहिए। बार बार करना, बार बार धोना ज़्यादा बेहतर है रादर देन रगड़ के धोना और स्किन को और ज़्यादा इरिटेट करना।
हम्म। जी, लेकिन ये भी कहा जाता है मुकेश जी कि जो हर्बल कलर्स लाए जाते हैं उसमें भी मिलावट की शिकायत आती है और कई बार लोग कहते हैं कि हमने तो हर्बल कलर लिया लेकिन फिर भी एलर्जी की दिक्कत हो गई, परेशानी हो गई स्किन को, आँखों को। यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल है कि कैसे जागरूकता कैसे आए कि हम सही चीज़ खरीद रहे हैं।
देखिए ये देखिए ये ये एक बहुत विषम परिस्थिति है कि जब आप हम जाते हैं मार्केट में और हम दुकानदार से कहते हैं कि हमें ब्राइट वाला रेड चाहिए, ब्राइट वाला ग्रीन चाहिए, ब्राइट नहीं बन सकता सब्जी से, ये हमें समझने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
जैसा अरुण जी ने बोला कि महंगे कलर है, मैं समझता हूँ अगर टेसू के फूल को यूज़ करा जाए तो कोई महंगा नहीं है।
हम्म। जी।
आज हम पचास रुपये का एक पैकेट देते हैं जिससे आप ऑलमोस्ट एक बाल्टी कलर बना सकते हैं और उसे कॉन्सेंट्रेट की तरह यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
वो आपके शरीर के ग्लो को बढ़ाता है क्योंकि प्राकृतिक है, वो आपकी पॉकेट फ्रेंडली है, मात्र पचास रुपये में उपलब्ध है।
हम्म।
वो आपकी को बाद में नॉर्मल पानी से धोएं तो वॉश हो जाता है और इट इज़ सो इंस्टेंट कि आप एक चम्मच टेसू पाउडर पानी में डालें और हिलाएं तो एकदम कलर छोड़ देता है।
जी। हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि चीज़ें नहीं हैं, सिर्फ हमें थोड़ी जागरूकता, थोड़ा मीडिया सपोर्ट, थोड़ा गवर्नमेंट सपोर्ट और थोड़ा पब्लिक की, खाली ऑर्गेनिक कहना नहीं, प्रैक्टिकल
हम्म। लेकिन उन पे नकेल कसना, उन पे नकेल कसना ज़रूरी है जो हर्बल के नाम पे मिलावटी रंग देते
हमारे देखिए,
बिल्कुल वो
हैं।
इंडिया में
बहुत ज़रूरी है।
जी।
रेगुलेशन नहीं है। अगर उसमें 1% हर्ब भी है, आप उसमें एक
हम्म।
उन पे बिल्कुल बिल्कुल ज़रूरी है,
1% रोज़ पाउडर डाल दीजिए, वो हर्बल हो गया।
जी।
तो कहीं कोई वो नहीं है कि कितनी मात्रा हर्बल क्या है, उसका कोई मापदंड नहीं है। तो ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया कहीं ना कहीं हमें ये निकालना पड़ेगा कि अगर उसमें इतना कंटेंट हर्बल प्रोडक्ट का नहीं है तो उसको आप हर्बल लेबल नहीं कर सकते हैं।
जी। जी। मुकेश जी, पैकेजिंग में ये चीज़ें होती हैं कि कितनी मात्रा में हम, क्योंकि जो हम जितनी भी ऑर्गेनिक चीज़ें यूज़ करते हैं तो हमें मालूम होता है।
वो भी है। और
जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं अरुण जी? जी।
हाँ, मैं ये कहना चाह रहा था कि जो अवेयरनेस देनी है वो कलर्स के यूज़ के साथ साथ लोगों में ये भी अवेयरनेस देनी चाहिए कि पानी को यूज़ ना करें, क्योंकि वैसे भी आजकल हम लोग वाटर की स्कैर्सिटी दिल्ली जैसे शहरों में बहुत देख रहे हैं, जहाँ पानी अवेलेबल ही नहीं है, ग्राउंड वाटर सारा सूख गया है।
हम्म। जी।
तो अवेयरनेस ऐसी भी होनी चाहिए कि विदाउट वाटर ड्राई होली खेले।
हम्म।
जैसे हमारी मैं, मैं सैनिक हाउस में रहता हूँ, यहाँ पे हमारे एरिया में फूलों की होली खेलते हैं, फूलों के साथ होली खेलते हैं या ड्राई कलर, पानी को हमने बिल्कुल यूज़ ही नहीं करना।
जी। हम्म।
सो that uh, लोगों के अंदर ये अवेयरनेस आएगी, जो पानी नहीं यूज़ करेंगे तो जो आपके टेक्सटाइल कलर्स हैं या जो गलत कलर्स हैं वो लोग अपने आप यूज़ करना बंद कर देंगे। हर्बल कलर्स या फूड कलर्स या फूलों से जैसे होली खेलते हैं वो भी खेलना शुरू करेंगे।
जी। चलिए, अवेयरनेस की बात हो रही है तो क्या एक छोटा सा कोई एक जिसे हम बोल सकते हैं ट्रिक आप आप और मुकेश जी दोनों बता सकते हैं कि हम ये समझ सकें कि इसमें मिलावट है या नहीं? क्योंकि कहते हैं कि engine oil, diesel, acid, mica और ग्लास पाउडर तक मिलाया जाता है रंगों में। ड्राई जो कलर्स आते हैं उसमें अलग और जो लिक्विड आते हैं उसमें अलग। क्या कोई एक तरीका है जिससे कंज्यूमर पता कर सके कि हाँ गलत चीज़ हम लेकर आ गए हैं?
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
बिल्कुल है जी, इसका एक बहुत सिंपल सरल तरीका ये है कि जो भी गुलाल अगर कलर अगर वो किसी केमिकल बेस से बना है तो हैवी इन नेचर हो जाएगा और आप उसे थोड़ा सा या हाथ पे रखें और फूंक मारें उस कलर पे, अगर वो पॉल्यूटेंट फ्री है, माइंड के लिए वर्ड पॉल्यूटेंट, अगर उसमें कोई पॉल्यूटेंट नहीं है तो एयर में डिस्पर्स हो जाएगा और फ्लोर पे भी नज़र नहीं आएगा।
जी। हम्म।
That means that is hundred percent absorb to the nature, back to the nature चला गया।
जी।
और अगर उसमें हैवी केमिकल्स हैं तो आपको फ्लोर पे रंग गिरा हुआ नज़र आएगा। तो ये एक बहुत बड़ा सिंपल सरल तरीका है जिसे हम चेक कर सकते हैं।
जी। अरुण जी, और जो लिक्विड कलर्स हैं उसमें हम पता लगा सकते हैं क्या?
लिक्विड कलर में जो है आप इजीली पता नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अंदर लोग, जैसे अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा था कि ब्लैक कलर, ग्रीन कलर, अब ये ग्रीन ब्लैक ज़रूरी नहीं कि वो हार्मफुल ही हों।
हम्म।
कई ग्रीन ब्लैक ऐसे भी होते हैं जो आपको एकदम नेचर फ्रेंडली भी हों या फूड कलर भी हों, तो उसके लिए ये पहचानना बहुत मुश्किल है। Regulation is a must, regulation होगी तो सब लोग काफ़ी एश्योर्ड हो जाएंगे कि this quality is okay.
Ji.
Actually अगर हम पैकेजिंग को पढ़ना भी शुरू करें तो जो जितने स्प्रेज आ रहे हैं आजकल, स्प्रे आ रहे हैं, आप उसको पढ़िए, उस पर लिखा है फॉर इंडस्ट्रियल यूज़ ओनली, उसमें लिखा हुआ है फॉर इंडस्ट्रियल यूज़ और आप पर्सनल यूज़ के लिए लेके आ रहे हैं, तो आप पढ़ना तो शुरू कीजिए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
गुलाल है, हाथ में लेके देखिए, ज़रा भी किरकिर होगा तो जो किरकिर हाथ में आ रही है वो आपकी स्किन पे क्या करेगी, वो किरकिर माइका और ग्लास की वजह से है।
हम्म। जी जी। हम्म।
तो जब आप ख़रीदने जा रहे हैं तो आंख बंद करके क्यों खरीद रहे हैं?
जी।
या तो पैसा बचाइए या स्किन बचाइए, फिर हमें दीजिए आके बाद में।
जी बिल्कुल।
<laughs>
जल्दी से मैं चाहूँगी कि शैला कुछ टिप्स आप ज़रूर हमें दे दीजिए।
जी।
कि प्री होली प्रिपरेशन तो आपने बताया कि ऑयल कीजिए, मॉइस्चराइज रखिए स्किन को, लेकिन जब रंग छुड़ाना है तो क्या वो भी हम बिल्कुल ऑर्गेनिक ढंग से ही कर सकते हैं?
जी। बिल्कुल, सोप फ्री जो वॉशेज़ होते हैं, एक्चुअली सोप फ्री वॉशेज़ होते हैं, जो बॉडी वॉश होते हैं, उससे नहाइए, बच्चों को खासकर उसी से नहलाइए।
जी।
माइल्ड शैम्पू, कोई भी एंटी डैंड्रफ शैम्पू नहीं होना चाहिए, कोई भी हेयर फॉल शैम्पू नहीं होना चाहिए, एक नॉर्मल सा शैम्पू उठाइए। उसके बाद कंडीशनर और हेयर सीरम आपने ज़रूर लगाना है, क्योंकि बाल जो हैं वो बिल्कुल रूखे हो जाते हैं और टूटने लगते हैं।
जी।
बालों के लिए एक ख़ास चीज़ ये है कि नहाने से पहले, जैसे आज बाल मत धोइए, कल होली खेल रहे हैं, अच्छी तरह से बांधिए और ऊपर से तेल लगाइए, जड़ में मत लगाइए, नहीं तो कलर जड़ में जाके बैठ जाएगा।
जी।
पैरों को और हाथों को खासकर 3-4 बार क्रीम लगा के हल्के हाथ से एक्सफोलिएट कर सकते हैं। तो कल परसों, कल होली खेलिए और परसों तरसों रंग उतारिए आराम से, तभी होली का मजा रहेगा।
ज़रूरी नहीं है कि सुबह खेले और शाम को ही सारे रंग उतर जाए, एक दो दिन लगे तो अपने स्किन का ख्याल रखिए, आराम आराम से भी रंग उतरे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है।
और जी हाँ, बिल्कुल।
आ, नियमन की बात हम खास तौर पे Desh Deshantar पे उठा रहे थे। अरुण जी, जल्दी से आप, आपकी एक व्यू यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, विचार आपके कि कैसे हो नियमन, पहले जागरूकता या फिर सीधे तौर पर हम निर्भर करें सरकार की ओर की ओर कि वो कुछ कदम उठाएंगे, या अपनी ओर से जागरूकता के तहत भी हम नियमन की ओर बढ़ सकते हैं?
मेरे ख्याल से सरकार नियम तो बहुत बनाती है और इतने नियम हो जाते हैं कि लोगों को याद भी नहीं रहता कि कौन सा नियम है और कौन सा नहीं है।
जी।
जागरूकता सबसे बड़ी चीज़ है। अगर हम लोग खुद जागरूक हो जाएं, हमारे हम लोगों में अवेयरनेस ला सकें, तो वो सबसे बड़ा इसका उपाय है। इसका नियमन होने चाहिए, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी है जागरूकता, अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है।
जी। जी बिल्कुल, बिल्कुल मुकेश जी, और ये इत, इतना तो एक किसी भी कंज्यूमर के पास अधिकार होना चाहिए कि वो जहाँ से रंग ले रहा है, अगर उसकी कोई दिक्कत है तो वो शिकायत कर सके। आ, उसके बारे में भी हमें ज़रूर बताइए और नियमन को लेकर आपके क्या विचार हैं?
देखिए क्या है कि हम सब कुछ सरकार से एक्सपेक्ट करते हैं, गवर्नमेंट पॉलिसी ऐसी हो, गवर्नमेंट रेगुलेशन ऐसा हो, गवर्नमेंट ये कर दे, बट मैं नहीं समझता कि इसमें हर चीज़ में गवर्नमेंट, हम एज अ सोसाइटी क्यों नहीं कर सकते, हम क्यों नहीं अपने आप को जागरूक कर सकते और क्यों नहीं हम ये समझ सकते, अपने माइंडसेट को ट्रेन कर सकते कि नहीं, अगर हमें रंग होली खेलनी है तो अच्छे रंगों से खेलनी है, हमें हल्के रंग चाहिए, ठीक है थोड़ा कलर में कॉम्प्रोमाइज़ है, बट हमारे लिए, हमारे परिवार के लिए ये स्वस्थ है और समाज के लिए भी अच्छा है।
जी। हम्म। जी। जी। बिल्कुल। बहुत बेहतरीन बातें आपने बताई, ख़ास तौर पर होली को किस तरह से सुरक्षित होली और सुंदर प्यार भरा होली हम बना सकते हैं। और अपना तो ख्याल रखना ही है, जिनके साथ आप होली खेल रहे हैं उनका और ज़्यादा ख्याल रखिए, अच्छे रंगों का इस्तेमाल कीजिए, यही हम कहना चाहेंगे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया इतनी ख़ास बातें हमें बताने के लिए। तो होली की एक बार फिर से बहुत सारी शुभकामनाएँ। फिलहाल मेरे साथ इतना ही, नमस्कार।